हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मनीष और DAV गुरु के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग चैप्टर 1 के फर्स्ट वर्कशीट को सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें हमें रैशनल नंबर्स से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। इससे पहले के सभी वीडियो जो कि मैंने DAV public school के स्टूडेंट्स के लिए बनाए हैं, आपको subject wise, class wise playlist में मिल जाएंगे। आप वहां पे जाके उन वीडियोस को कभी भी देख सकते हो, उनको देखना, और अगर आपके लिए वो हेल्पफुल लगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके के वीडियोज़ आते रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले वर्कशीट को। यहाँ पे जो सबसे पहला क्वेश्चन गिवन है उसमें पूछा गया है which of the following are rational numbers. हमने रैशनल नंबर के बारे में डिटेल में पढ़ा था कि रैशनल नंबर ऐसा नंबर होता है जिसको हम लोग p by q के फॉर्म में लिख पाते हैं। That can be written as in the form of p by q and q should not be equal to 0। ये भी एक कंडीशन था। तो जो जो इसमें से नंबर इस कंडीशन को फुलफिल करता है उसको हम लोग रैशनल नंबर बोल सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला नंबर है -3। क्या इसको हम लोग p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं? ज़रूर लिख सकते हैं। इसको हम लोग -3/1 लिख सकते हैं और यहाँ पे q के प्लेस पे 1 आया, q is equal to 1 और it is not equal to 0, इसीलिए ये जो है -3 is a rational number, इसको हम लोग यहाँ पे इंडिकेट कर देंगे। दूसरा जो यहाँ पे क्वेश्चन है उसमें है -2/3। क्या ये रैशनल नंबर है? इसको भी हम लोग, ये तो ऑलरेडी p by q के फॉर्म में है और यहाँ पे q के जगह पे क्या है, 3 है, तो q is equal to 3 and p is equal to 2, -2। यहाँ पे नेगेटिव साइन है ना, तो यहाँ पे नेगेटिव साइन है इसलिए p is equal to -2 and q is equal to 3 और यहाँ पे q जो है is not equal to 0, इसीलिए it is a rational number, इसको हम लोग यहाँ पे इंडिकेट कर देंगे। उसके बाद जो तीसरा यहाँ पे है गिवन 4/0, यहाँ पे p equal to क्या है, p equal to 4 है और q equal to क्या है, 0 है। बट हमने कंडीशन में पढ़ा था कि q should not be equal to 0, q 0 के इक्वल नहीं होना चाहिए, इसीलिए it is not a rational number, not a rational number. उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन में है 0/-5, यहाँ पे p के जगह पे क्या है, 0 है और q के जगह पे -5 है, that is not equal to 0। तो यहाँ पे तो इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, दोनों कंडीशन को, तो इसीलिए हम लोग इसको बोलेंगे it is a rational number. अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को, जिसमें बोला गया है write down the rational numbers in the form of p by q whose numerator and denominator are given below. हमें एक रैशनल नंबर लिख के बताना है जिसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हमें यहाँ पे गिवन है। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन में न्यूमरेटर के प्लेस पे हमें -5 × 4 दिया हुआ है और डिनोमिनेटर की जगह पे क्या दिया है, -5 + 4। तो हम लोग वैसे ही लिखेंगे, यहाँ पे न्यूमरेटर की जगह पे p आता है तो p is equal to -5 × 4 is equal to -20 और q के जगह पे हमें क्या डालना पड़ेगा, Q is equal to -5 plus 4, इसका मतलब ये हुआ कि -1। अब हम लोग इसको p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं, p by q is equal to -20 by -1। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ऊपर भी माइनस नीचे भी माइनस कैंसिल आउट कर देगा एक दूसरे को, और यहाँ पे बचेगा सिर्फ 20 बाई 1, और उसको हम लोग 20 भी लिख सकते हैं। तो या तो ऐसे हम लोग आंसर लिख के छोड़ सकते हैं या तो ऐसे भी आंसर लिख के छोड़ सकते हैं, दोनों सही है। तो ये हो गया हमारा rational number 20 by 1। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन में हमें फिर से p by q दिया, p के जगह पे 64 डिवाइडेड बाई 4 और q के जगह पे 32 माइनस 18 दिया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं p is equal to 64 divided by 4, यहाँ पे इसको डिवाइड करके लिख देंगे 16, और यहाँ पे q के जगह पे है 32 माइनस 18, यहाँ पे माइनस करने के बाद हो जाएगा 4 और इधर 1, 14 बचेगा यहाँ पे। तो अब इसको p by q के फॉर्म में लिखेंगे क्योंकि रैशनल नंबर को p by q के फॉर्म में लिखते हैं, और यहाँ पे p के जगह पे 16 आ जाएगा और यहाँ पे 14 आ जाएगा। हम लोग इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं या इसको लोएस्ट टर्म में भी ला के छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे इसको लोएस्ट टर्म बना देते हैं, 2 8 जा 16, 2 7 जा 14, ये हो गया 8 बाई 7। तो ये इसका आंसर हो गया। या तो बुक में ऐसे आंसर दिया होगा या तो ऐसे दिया होगा। अब सॉल्व करते क्वेश्चन नंबर 3 को, जिसमें कि बोला गया है which of the following are positive rational numbers. इसमें से पॉजिटिव रैशनल नंबर कौन कौन है उसके बारे में हमें बताना है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था थ्योरी वाले वीडियो में, अगर आपने थ्योरी वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हो, उसमें मैंने सारा थ्योरी एक्सप्लेन किया है। तो पॉजिटिव रैशनल नंबर के बारे में हमने पढ़ा था कि अगर ऊपर भी और नीचे भी सेम सिंबल हो, यानी कि p के प्लेस पे और q के प्लेस पे अगर सेम सिंबल वाला इंटीजर हो, तो उस केस में हम लोग बोलते हैं कि ये रैशनल नंबर पॉजिटिव है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं कि ऊपर जो है नेगेटिव इंटीजर है और नीचे पॉजिटिव इंटीजर है, तो ये नेगेटिव रैशनल नंबर हो गया, इसको पॉजिटिव नहीं बोल सकते हैं। यहाँ पे अल्टरनेट सिंबल है, ऊपर पॉजिटिव नंबर है नीचे नेगेटिव है, तो ये भी नेगेटिव रैशनल नंबर हो गया। सेम सिंबल होगा तभी हम लोग उसको पॉजिटिव रैशनल नंबर बोल सकते हैं, अगर अपोजिट सिंबल हुआ तो पॉजिटिव रैशनल नंबर नहीं बोलेंगे, उसको नेगेटिव बोलेंगे। यहाँ पे भी ऊपर प्लस है, यहाँ पे नीचे भी प्लस है, तो ये हो गया पॉजिटिव रैशनल नंबर क्योंकि इसका दोनों सिंबल सेम है। उसके बाद 4 नंबर में ऊपर माइनस नीचे भी माइनस, यहाँ भी सेम सिंबल है, तो ये इस केस में हो गया positive rational number. Fifth number में गिवन है 0 बाई -3। 0 एक ऐसा इंटीजर है जो कि ना तो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, लेकिन यहाँ पे नीचे नेगेटिव साइन है तो ऊपर भी नेगेटिव साइन होना चाहिए, तभी तो इसको हम लोग पॉजिटिव रैशनल नंबर बोलेंगे ना, क्योंकि सिंबल सेम होता है तभी बोलते हैं। लेकिन 0 का तो कोई सिंबल ही नहीं है, इसीलिए ये भी पॉजिटिव रैशनल नंबर नहीं होगा, ये ना तो पॉजिटिव होगा ना तो नेगेटिव रैशनल नंबर होगा।
क्वेश्चन नंबर 4 में बोला गया है आंसर the following. यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछा गया है और दोनों को अच्छे से आंसर करना है। अगर आपने थ्योरी वाला वीडियो अच्छे से देखा है तो ये सब मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया था। यहाँ पे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है which integer is neither positive nor negative. कौन सा इंटीजर ऐसा है जो कि ना तो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है। तो नंबर लाइन हमने ड्रॉ किया था, बीच में 0 था और इधर पॉजिटिव इंटीजर्स थे 1 2 3 4 ऐसे करके अप टू इन्फिनिटी, और इधर नेगेटिव इंटीजर्स थे -1 -2 -3 -4 अप टू माइनस इन्फिनिटी। तो इस तरीके से था। तो यहाँ पे ना तो पॉजिटिव ना तो नेगेटिव कौन है, अभी जस्ट हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा वो नंबर है 0। तो इसका आंसर हो जाएगा, answer will be 0। Second question में बोला गया है a rational number can always be written as p by q। ये तो सही बात है, एक रैशनल नंबर को हम लोग हमेशा p by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं। p by q जैसे 3/4 हो गया, 5/9 हो गया, -3/2 हो गया, ये सब रैशनल नंबर है जिसको हम लोग p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं। उसके बाद बोला गया है is it necessary, क्या ये ज़रूरी है that any number written as q by p is a rational number. अगर हम लोग इसको पलट दें, p के जगह पे q को कर दें और q के जगह पे p को कर दें, तो क्या ये ज़रूरी है कि रैशनल नंबर उस केस में भी होगा। तो यहाँ पे देखो 3/4 को अगर हम लोग 4/3 कर दें तो ये रैशनल नंबर होता है, सही है। 5/9 को हम लोग 9/5 लिख दे तो भी ये रैशनल नंबर कहलाएगा। उसके बाद -3/2 को हम लोग 2/-3 कर दे तो भी ये रैशनल नंबर कहलाएगा। तो इस केस में तो ये सब सही मिल रहा है, लेकिन क्या कोई ऐसा रैशनल नंबर है जिसको हम लोग पलट दे तो ये कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है? तो ऐसा भी रैशनल नंबर है, जैसे कि एक रैशनल नंबर है 0/5, यहाँ पे p के जगह पे 0 है और q के जगह पे 5 है। अगर हम लोग इसको q by p के फॉर्म में लिखे तो ये हो जाएगा 5/0 हो जाएगा ना q by p के फॉर्म में। लेकिन इस केस में ये रैशनल नंबर नहीं कहलाएगा क्योंकि नीचे जो होता है वो 0 के इक्वल नहीं होना चाहिए। मैंने बताया था नीचे जनरली q होता है, लेकिन यहाँ पे उल्टा किया गया है तो नीचे p आ गया ना, और p को 0 के इक्वल नहीं होना पड़ेगा तभी ये रैशनल नंबर कहलाएगा। तो वही चीज़ पूछा गया था कि अगर हम लोग इसको पलट दें तो क्या फिर भी रैशनल नंबर होगा? तो इसका आंसर होगा नहीं होगा। तो इसका आंसर हम लोग लिख देंगे no it is not necessary. Question number 5 में बोला गया है state whether the following statements are true. क्या जो नीचे स्टेटमेंट्स गिवन है क्या वो सही है, हमें बताना है। If not, अगर वो गलत है, justify your answer with an example. हमें एक एग्जाम्पल देना है और बताना है कि क्यों गलत है। Every natural number is a integer. क्या सभी नेचुरल नंबर इंटीजर है? तो यहाँ पे नेचुरल नंबर कहाँ से कहाँ तक होता है? 0 तो नहीं होता है नेचुरल नंबर, 1 होता है, 2, 3, 4, 5 अप टू इन्फिनिटी। तो ये सारा है नेचुरल नंबर। तो क्या सारा नेचुरल नंबर इंटीजर के अंदर आएगा? बिल्कुल आएगा। इंटीजर में तो ये सब आता है ना, -1, -2, -2, -3, -4, ये सब आता है, ये सब इंटीजर के अंदर में है। तो क्या सारा नेचुरल नंबर इंटीजर के अंदर में आया? बिल्कुल आया। All natural numbers are integer, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड नंबर में बोला गया कि every integer is a whole number, सारा इंटीजर होल नंबर है। तो ये तो गलत लग रहा है, क्योंकि अगर हम लोग नंबर लाइन पे देखें तो इंटीजर सब है 0, 1, 2, 3, 4, 5 अप टू इन्फिनिटी, और इधर भी है -1, -2, -3, -4, ये सब इंटीजर के अंदर में आता है। तो क्या सारा इंटीजर होल नंबर कहलाएगा? होल नंबर तो सिर्फ यहाँ से यहाँ तक है, ये है whole number. 0 to infinity is whole number, but integer ये सब है, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि सारा इंटीजर जो है होल नंबर के अंदर में नहीं आता है। सारा होल नंबर इंटीजर के अंदर में भले आ रहा है, लेकिन all integers are not whole number. तो यहाँ पे इसका सही जो आंसर होगा वो होगा नो। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? एग्जाम्पल किसी को लिख देंगे, ये सब जो है ये सब होल नंबर नहीं है लेकिन इंटीजर है। तो एग्जाम्पल में -1 लिख दो, -2 लिख दो, -3 लिख दो, कोई भी लिख दो। क्वेश्चन नंबर 4 में बोला गया है every integer is a rational number, जितना भी इंटीजर है वो रैशनल नंबर है। तो क्या ये सही है? देख लेते हैं। अगर नंबर लाइन पे अगर हम लोग इंटीजर को देखें तो कौन कौन है? 0 है, 1, 2, 3, 4, 5 अप टू इन्फिनिटी, और इधर है -1, -2, -3, -4, -5। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि क्या हम लोग देखेंगे कि क्या सभी इंटीजर्स को हम लोग रैशनल नंबर के फॉर्म में लिख सकते हैं? तो बिल्कुल लिख सकते हैं। 5 को लिख सकते हैं 5/1, 4 को लिख सकते हैं 4/1, 3 को लिख सकते हैं 3/1, 0 को लिख सकते हैं 0/1, -3 को लिख सकते हैं -3/1। किसी को भी उठाकर देख लो, हम लोग p/q के फॉर्म में लिख सकते हैं। और q जो है 0 के इक्वल भी नहीं आ रहा है, मतलब कंडीशन पूरा पूरा सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ये सही हो जाएगा। Every integer is a rational number, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। पांचवें स्टेटमेंट में गिवन है every rational number is a fraction, जितना भी रैशनल नंबर है वो फ्रैक्शन में ही होता है। तो ये तो गलत स्टेटमेंट है, सारा रैशनल नंबर फ्रैक्शन नहीं होता है, इंटीजर भी तो रैशनल नंबर है ना, बट इंटीजर तो फ्रैक्शन नहीं होता है। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा क्या? एग्जाम्पल हो जाएगा इसका 1। 1 जो है एक रैशनल नंबर है लेकिन फ्रैक्शन नहीं है। 2 भी रैशनल नंबर है, फ्रैक्शन नहीं है। 3 भी रैशनल नंबर है, फ्रैक्शन नहीं है। 4, -1, -2, -3, -4, ये सब रैशनल नंबर है लेकिन फ्रैक्शन नहीं है। कैसे रैशनल नंबर है अभी जस्ट हमने पिछले क्वेश्चन में देखा, क्योंकि इसको PYQ के फॉर्म में सबको हम लोग लिख सकते हैं। 6 पॉइंट में लिखा है every fraction is a rational number, जितना भी फ्रैक्शन है वो रैशनल नंबर कहलाएगा। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, यस। जैसे कि अगर हमने जैसे कि हमने नंबर लाइन में पढ़ा था 0 1 2 3, तो जो फ्रैक्शन है वो कहाँ पे लाई करता है, 0 और 1 के बीच में 1/2, 1 और 2 के बीच में 3/2। तो ये सब जो नंबर्स है ये सब क्या है, रैशनल नंबर है। जितना भी फ्रैक्शन होगा वो रैशनल नंबर होगा, बट सारा रैशनल नंबर फ्रैक्शन नहीं होता है, जस्ट हमने पिछले क्वेश्चन में देखा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यस। तो बस इस वीडियो में इतना ही। हमने वर्कशीट 1 के हर एक क्वेश्चन को डिटेल में स्टडी किया और इसको कैसे सॉल्व करते हैं, उसके पीछे क्या थ्योरी है, सब मैंने आपको एक्सप्लेन किया। इससे पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप जाके उसको देख लेना, आपका सारा थ्योरी क्लियर हो जाएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।